जय हिंद दोस्तों, मैं अनिल ठाकर, C&W VERAVAL। आइए आज बात करते हैं LHB कोच में लगे सेकेंडरी air suspension system के बारे में। दोस्तों, ये एयर बेलो है जिसमें प्रेशराइज कंप्रेस्ड एयर रहता है और एफपी प्रेशर से ये चार्ज किया जाता है। यह 40 लीटर, 50 लीटर और 60 लीटर की कैपेसिटी में आता है। यहाँ पर एक इमरजेंसी स्प्रिंग लगा हुआ है। जब कोच में लोड ज़्यादा या कम हो उस कंडीशन में ये लेवलिंग वाल की मदद से बफर हाइट को कांस्टेंट रखता है। दोस्तों, ये fiba डिवाइस है। fiba का मतलब है failure indicator cum brake application. ये एब्सोल्यूट प्रेशर सिस्टम से काम करता है। इसमें एक सेंसर लगा हुआ है जो कि दोनों एयर बेलो के प्रेशर को सेंस करता है। एयर बेलो में प्रेशर 1.0 के जी सी एम स्क्वायर कम होने पर ये ऑपरेट होता है। दोस्तों, fiba डिवाइट, डिवाइस ऑपरेट होने से Train में फॉर्मेशन ब्रेक लग जाता है। ये इंडिकेटर जो है रेड हो जाता है और fiba डिवाइस के पीछे से हिसिंग साउंड आता है। fiba डिवाइस ऑपरेट होने के कुछ रीजन है, जैसे कि फ्लेक्सिबल पाइप का लीकेज होना या फेरुल जॉइंट ख़राब होना या एयर बेलो में पंचर या क्रैक होना या पूरे सिस्टम में कहीं भी लीकेज होना। दोस्तों, fiba डिवाइस जो है दोनों एयर बेलो के साथ कनेक्टेड है, जिससे उसमें एफपी प्रेशर रहता है और यह बीपी मेन पाइपलाइन के साथ भी कनेक्टेड है। सो फ्रेंड्स, आइए समझते हैं fiba डिवाइस को कैसे रीसेट किया जाता है। फ्रेंड्स, यदि सिस्टम में कहीं भी नॉर्मल लीकेज हो तो fiba डिवाइस ऑपरेट हो जाता है। तो उसमें जो है सबसे पहले ये बीपी कोक को आइसोलेट करना है, जिससे फॉर्मेशन ब्रेक रिलीज हो जाएगा। उसके बाद ये जो है fiba के नॉब को हॉरिजॉन्टली करना है, जिससे अपना इंडिकेटर जो है ग्रीन हो जाएगा। फिर वापस वर्टिकल पोजीशन में करके ये आइसोलेटिंग कोक को खोल देना है। दोस्तों, यदि इन रूट एयर बेलो पंचर या क्रैक होता है तो सबसे पहले बोगी आइसोलेटिंग कोक को बंद करें, उसके बाद बीपी के कोक को बंद करें और यहाँ पर जो दो लगे हैं दोनों एयर बेलों के टेस्टिंग आइसोलेटिंग कोक को बंद करें और गाड़ी को 60 किलोमीटर स्पीड लिमिट से नेक्स्ट सीएनडब्ल्यू पॉइंट या डेस्टिनेशन तक चलाएं। दोस्तों fiba डिवाइस जो है तीन कंपनी के आते हैं, नॉरबीम्स, फेवली और एस्कॉट, जिसमें ये हमारे पास नॉरबीम्स कंपनी का fiba पैनल है। ऐसा ही एक फेवली कंपनी का आता है जिसमें दो पुश बटन रहते हैं और एक एस्कॉट कंपनी का आता है जिसमें तीन रिंग रहता है। उसमें सबसे पहले लेफ़्ट साइड का रिंग खींचना है, बाद में राइट साइड का रिंग खींचना है और नेक्स्ट बीच वाला रिंग खींचना है। फेवली में पुश बटन को पुश करना है, बाकी प्रोसेस सेम है। पीछे आइसोलेटिंग बीपी के कोक बंद करो, यहाँ से fiba रिसेट करो और आइसोलेटिंग कोक को खोल दो। उम्मीद करता हूँ दोस्तों आपको ये मेरा वीडियो पसंद आया होगा। जय हिंद।